Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम कोरोना वायरस से रिलेटेड जो एमसीक्यूज़ बनते हैं, जो फैक्ट हैं, वो हम इस वीडियो में देखेंगे। देखिए, कोरोना वायरस जो है ये आज के टाइम का सबसे ट्रेंडिंग में ये एक कह सकते हैं हम बहुत ही मेन टॉपिक है। हर एग्ज़ाम में, चाहे वो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, उसमें आपसे इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सो दैट्स वाई वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम फैक्ट पढ़ेंगे, वन लाइनर पढ़ेंगे, देन उसके बाद हम एमसीक्यूज़ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला जो है, covid-19 के लिए सबसे पहले रूस के द्वारा स्पुतनिक वी नामक वैक्सीन पंजीकृत कराया गया है, ठीक है। हर एक पॉइंट को आपको अच्छे से पढ़ना है, समझ लेना है, आप नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो covid-19 के लिए सबसे पहले किसके द्वारा? रूस के द्वारा स्पुतनिक वी नामक वैक्सीन पंजीकृत कराया गया। कोरोना वायरस का सबसे पहला केस जो है दिसंबर 2019 में चीन के वुहान शहर में मिला। 2019 में मिला था। दैट्स वाई covid-19 में 19 का अर्थ जो है 2019 से निकला है, ठीक है। कोविड, कोरोना वायरस डिसीज़, ठीक है, कोरोना वायरस डिसीज़ 19 का अर्थ है 2019 में ये पहला केस जो है दर्ज हुआ था। दिसंबर 2019 में चीन के वुहान शहर में ये केस मिला था, ठीक है। तो कोरोना वायरस की पुष्टि जो है सबसे पहले दिसंबर 2019 में मध्य चीन के हुबेई प्रांत की राजधानी जो है वुहान में हुई थी। अगला है, हू ने कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी का जो आधिकारिक नाम है covid-19 यानी कोरोना वायरस डिसीज रखा है। और हू ने, हू कौन है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इन्होंने 11 मार्च 2020 को वैश्विक महामारी यानी पेंडेमिक जो है इन्होंने घोषित किया था। तो ये डेट आप अच्छे से याद रख लेना। पीएम नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू लगाने की जो अपील की थी वो 22 मार्च को की थी, 22 मार्च 2020 को। लेकिन सबसे पहला जो लॉकडाउन लगाया गया था संपूर्ण भारत में 23 मार्च 1920 को, ठीक है। सबसे पहले जो है पूर्ण कर्फ्यू लगाया, ये लगाया है पंजाब राज्य ने, ठीक है। कोरोना वायरस के कारण पूर्ण कर-, कर्फ्यू लगाया पंजाब ने। कोरोना महामारी से निपटने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा पीएम केयर्स फंड की घोषणा की गई। भारत का पहला covid-19 समर्पित अस्पताल जो है मुंबई में रिलायंस ने ओपन किया था। ये हर एक पॉइंट को आपको समझ लेना है, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। covid-19 से संक्रमित होने वाले जो पहले प्रधानमंत्री बने वो है बोरिस जॉनसन। कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला ये पहला देश जो है कनाडा बना। covid-19 रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक जो है दिल्ली में खोला गया।
कर्नाटक ने 18 जून 2020 को मास्क दिवस मनाया। covid-19 के खिलाफ लड़ने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने मणिपुर की खुडोल पहल को विश्व के शीर्ष 10 पहलों में शामिल किया। covid-19 से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश जो है वो है स्लोवेनिया बना। ठीक है, कोरोना वायरस से निपटने के लिए जी ट्वेंटी देशों ने ग्लोबल इकोनॉमी में जो है पाँच ट्रिलियन यूएस डॉलर देने की घोषणा की। भारत की पहली कोरोना वैक्सीन जो है कोवैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा भारत बायोटेक ने जो है मिलकर तैयार किया। नेक्स्ट पॉइंट है, कोरोना का टीका विकसित करने का दावा करने वाला पहला देश रूस है। अभी हाल ही में कोरोना वायरस ट्रैकर किसने लॉन्च किया है? तो ये किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए स्वच्छ हाथों की शक्ति को बढ़ावा देने के लिए सेफ हैंड्स चुनौती की शुरुआत किसने की? तो ये हु ने की है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। व्हाट्सएप के लिए भारत सरकार द्वारा कोरोना वायरस पर पूछे गए सवालों के जवाब देने के लिए किस नाम से चैटबॉट बनाई गई है? तो ये बनाई गई है माईगॉव कोरोना हेल्प डेस्क। किसने covid-19 महामारी से संबंधित जानकारी के लिए एक वेबसाइट लॉन्च की? तो ये की है सार्क आपदा प्रबंधन केंद्र। देखिए सार्क देश में नौ ये देश हैं जिसमें Australia, China, European Union, Iran, Japan, Korea, Mauritius, Myanmar, America, ठीक है, ये सार्क देश हैं और इसकी जो स्थापना हुई थी आठ दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को, ठीक है, एट्थ ऑफ दिसंबर 1985 को। ओके, कोरोना वायरस के परीक्षण के लिए कितनी निजी प्रयोगशाला श्रृंखलाओं को मंजूरी दी गई है? उनतीस। किस बैंक ने IND Covid emergency credit line की घोषणा की है? तो ये की है इंडियन बैंक। केंद्रीय सरकार ने गरीबों के लिए कितने रुपए के राहत पैकेज की घोषणा की है? तो ये की है 1.7 लाख करोड़। नेक्स्ट पॉइंट है, कोविड नाइन्टीन टास्क फोर्स की स्थापना किसने की है? तो ये की है विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग डीएसटी ने। कोरोना वायरस कितने प्रकार के होते हैं? तो सात प्रकार के होते हैं। किस भाषा से उत्पन्न हुआ ये नाम कोरोना वायरस? लेटिन भाषा से। सूक्ष्मदर्शी यानी माइक्रोस्कोप द्वारा देखने पर कोरोना वायरस की जो संरचना है वो किसके समान दिखाई देती है? तो क्राउन यानी मुकुट के समान। यूएन स्टेट रिपोर्ट के अनुसार भारत कोरोना वायरस के कारण प्रभावित अर्थव्यवस्था में किस स्थान पर है?
तो ये है दसवें स्थान पर। ठीक है, कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य है वो है राजस्थान। कोरोना वायरस जो है कई प्रकार के विषाणुओं का एक समूह होता है और covid-19 जो है हु ने, जिसका पूरा नाम है covid-19 का कोरोना वायरस डिसीज 2019। कोरोना वायरस जो है मुख्यतः स्तनधारियों और पक्षियों में ये रोग उत्पन्न करता है और ये आरएनए वायरस है। कोरोना वायरस का सीधा प्रभाव जो है मानव शरीर में श्वसन तंत्र, रेस्पिरेटरी सिस्टम पर ये पड़ता है और इस वायरस से फेफड़ा जो है वो संक्रमित होता है। इसका प्रभाव जो है सर्दी के मौसम में सबसे ज़्यादा प्रभावी होता है, क्योंकि जुकाम हो जाता है जल्दी सर्दी के मौसम में तो ज़्यादा प्रभावी होता है। और इस वायरस के चारों ओर मुकुट जैसी संरचनाएं होती हैं और इसके आसपास उभरे हुए कांटे जैसे होते हैं, इसलिए इसका नाम जो है कोरोना वायरस पड़ा, कोरोना क्राउन की जैसा। ठीक है, covid-19 बीमारी को बढ़ता देखकर हु ने इसे वैश्विक महामारी यानी पैंडेमिक घोषित घोषित किया था। कब? ये मैंने आपको बताया था 11 मार्च 2020 को। ठीक है, और इस महामारी से निपटने के लिए भारत सरकार ने महामारी रोग अधिनियम 1897 लागू किया है। कोरोना वायरस का पहला मामला जो है भारत के केरल राज्य में देखा गया। भारत में covid-19 से सबसे पहली मौत जो है कर्नाटक में हुई थी और कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला प्रथम राज्य जो है वो है हरियाणा। भारत के केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप में covid-19 का एक भी मामला दर्ज नहीं हुआ। covid-19 के वैक्सीन का मानव परीक्षण यानी ह्यूमन ट्रायल जो है सबसे पहले अमेरिका ने किया। सार्क देशों के covid-19 इमरजेंसी फंड में, सार्क देश जैसे कि मैंने आपको बताया था नौ है, ठीक है, तो covid-19 इमरजेंसी फंड में भारत ने 10 मिलियन डॉलर की सहायता राशि दिया। आगे हम बात करेंगे covid-19 के समय चलाए गए जो महत्वपूर्ण ऑपरेशन यानी मिशन है। ऑपरेशन नमस्ते, ये किस लिए लॉन्च किया गया? भारतीय सेना द्वारा खुद को कोरोना वायरस के संक्रमण से मुक्त रखने के लिए ये चलाया गया अभियान है। कौन सा? ऑपरेशन नमस्ते। वंदे भारत मिशन, ये विदेशों में फंसे जो 14,800 भारतीय नागरिकों थे नागरिक थे उनको घर लाने के लिए ये मिशन चलाया गया, वंदे भारत मिशन। मिशन सागर का जो डिस्क्रिप्शन है, covid-19 से निपटने के लिए मालदीव, सेशेल्स और मेडागास्कर, कोमोरोस को आवश्यक खाद्य सामग्री तथा आयुर्वेदिक दवाओं की आपूर्ति करवाना, तो ये मिशन सागर जो है इसलिए चलाया गया। ऑपरेशन समुद्र सेतु, covid-19 के शुरुआती दिनों में मालदीव में फंसे, ठीक है, मालदीव में फंसे भारतीय जो थे उनको वापस लाने के लिए भारतीय नौसेना का ये ऑपरेशन चलाया गया। ऑपरेशन संजीवनी, covid-19 से निपटने के लिए भारत ने इस ऑपरेशन के तहत मालदीव को बासठ टन, 62 टन आवश्यक दवाएं जो हैं इन्होंने उपलब्ध कराई थी। संजा-, संजीवनी यानी दवाइयाँ, ठीक है, जड़ी बूटी।
अब हम इसमें देखेंगे covid-19 से रिलेटेड जो ऐप्स, जो पोर्टल, जो ऑपरेशंस लागू किए गए। कोरोना कवच ऐप ये लॉन्च की गई भारत सरकार के द्वारा। ब्रेक द चेन ये अभियान शुरू किया गया केरल सरकार के द्वारा। दिल्ली सरकार के द्वारा शुरू किया गया ऑपरेशन शील्ड। पांडुचेरी सरकार के द्वारा ये ऐप लॉन्च की गई नाड़ी ऐप, ठीक है। झारखंड सरकार के द्वारा प्रयागम, प्रज्ञाम ऐप जो है ये लॉन्च की गई। अरुणाचल प्रदेश के द्वारा लॉन्च की गई app Covid care app. Bharat सरकार के द्वारा लॉन्च की गई आरोग्य सेतु ऐप जो है। समाधान ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई ऐप। फाइव टी योजना ये दिल्ली सरकार के द्वारा ये ऐप लॉन्च की गई। करुणा पहल सिविल सर्विसेज एसोसिएशन के द्वारा ये लॉन्च की गई ऐप। वी सेफ टनल जो है ये तेलंगाना सरकार के द्वारा। आई गॉट पोर्टल जो है भारत सरकार के द्वारा। ऑपरेशन नमस्ते भारतीय सेना के द्वारा ये ऐप लॉन्च की गई। मो जीवन ये ओडिशा सरकार के द्वारा। संजीवन ऐप बिहार सरकार के द्वारा। नमस्ते ओवर हैंडशेक कर्नाटक सरकार के द्वारा। प्रवासी रोजगार ऐप ये लॉन्च की गई सोनू सूद के द्वारा। आयुष कवच ऐप ये लॉन्च की गई उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। कोविड फर्मा ऐप ये लॉन्च की गई आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। ठीक है, तो ये ऐप जो है ये आपको अच्छे से याद रख लेनी है। ओके, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब हम इसमें देखेंगे एमसीक्यूज। ठीक है, तो एमसीक्यूज जो है इसमें सबसे पहला क्वेश्चन जो है कोरोना वायरस क्या है? यह वायरस का एक बड़ा परिवार जैसा है। यह न्यूडो नीडो वायरस के परिवार से संबंधित है। ए और बी दोनों सही हैं या केवल ए सही है? तो यहाँ पर आंसर क्या सही हो जाएगा? आप क्वेश्चन को देखिए, आंसर्स को देखिए, मैंने आपको काफ़ी कुछ समझाया है। तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा ए और बी दोनों सही है। देखिए ये परिवार, ये वायरस का एक बड़ा परिवार जैसा है कोरोना वायरस, सात कैटेगरी है इसमें कोरोना वायरस में, और इसमें ये जो है नीडो वायरस के परिवार से संबंधित है। तो आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा सी आंसर। ठीक है, सी आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये आप इसकी डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हो वीडियो को पॉज करके। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 11 फरवरी 2020 को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस बीमारी के लिए एक आधिकारिक नाम की घोषणा की है, जो कि 2019 नोवेल कोरोना वायरस के प्रकोप का कारण बन रही है। इस बीमारी का नया नाम क्या है? हाँ जी, तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
आप पढ़ लीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ आंसर होगा सही ए आंसर covid -19 है ना। covid -19 हु ने ये नाम दिया था, ओके, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, और इसकी स्थापना हुई थी हु की सात अप्रैल उन्नीस सौ पचासी, ना सॉरी उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक है, नाइनटीन फोर्टी ए, नाइनटीन फोर्टी एट में, और इसका जो मुख्यालय है वो स्विट्ज़रलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोवेल कोरोना वायरस के पहले मामले की जांच कहाँ हुई थी? बीजिंग, संघाई, वुहान या तियानजिन? तो ये पहचान हुई थी वुहान में, चीन के वुहान शहर में। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस निम्नलिखित में से किस बीमारी से संबंधित है? तो पढ़िए किससे रिलेटेड है कोरोना वायरस, किस बीमारी से रिलेटेड है? तो ये जो है ये रिलेटेड है सी आंसर ए और बी दोनों। देखो एम ई आर एस का मीनिंग है मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, ठीक है, और सार्स का मतलब है सर्वर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। जैसे गंभीर बीमारियों से लेकर जैसे नॉर्मली हमें सर्दी जुकाम होता है, ठीक है, कोरोना वायरस से ये हो सकती है। तो ये आपको याद रख लेना है, ठीक है डियर। आगे बढ़ते हैं, इसके आप डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हो। नोवेल कोरोना वायरस के कुछ हल्के लक्षण क्या हो सकते हैं? बुखार, खांसी, सांस लेने की तकलीफ या उपरोक्त सभी। तो आंसर सही हो जाएगा तीनों ही, बुखार, खांसी, सांस लेने की तकलीफ, ये हल्के लक्षण होते हैं, ठीक है डियर। तो यहाँ पर आंसर सही हो जाएगा हमारा डी आंसर, ठीक है। जैसे नाक बहने लगती है, सर दर्द, गले में खराश, ये सभी है, टेस्ट नहीं आता है किसी भी चीज़ का, ठीक है। तो डी आंसर बिल्कुल सही है। इससे हम ये लगा सकते हैं कि सामने वाले को कोरोना हो चुका है, ठीक है, ये सिम्टम्स हैं। कोरोना वायरस का नाम कहाँ से पड़ा? तो कहाँ से पड़ा है, जस्ट मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बताया है। तो कोरोना वायरस का नाम कहाँ से पड़ा है? ये पड़ा है क्राउन लाइक प्रोजेक्शन जैसे अनुमानों के कारण, है ना। क्राउन की तरह ये दिखता है, क्राउन जैसे दिखता है ना। और कोरोना का अर्थ है हेलो या क्राउन, लेटिन में कोरोना का अर्थ है हेलो या क्राउन। तो बिल्कुल आप अच्छे से डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हो। आगे बढ़ते हैं, कोरोना वायरस से बचने के लिए कौन सी सावधानियां बरतने की ज़रूरत है? छींक आने पर अपने नाक और मुंह ढककर रखें, अपने आहार में अधिक लहसुन शामिल करें, एंटीबायोटिक्स उपचार के लिए अपने डॉक्टर से मिलें या हर घंटे के बाद अपने हाथ धोएं।
तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा ए आंसर, छींक आने पर अपनी नाक और मुंह जो है ढक कर रखें। ठीक है, यहाँ पर लिखा है ना, हु के अकॉर्डिंग कोई व्यक्ति टिश्यू या कोहनी के माध्यम से छींकते समय नाक और मुंह को कवर करके सावधानी बरत सकता है और फिर टिश्यू को जो है एक बंद डस्टबिन में फेंक दे। तो आप भी मास्क लगाइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वह लोग जिनमें किसी रोग के कोई लक्षण नहीं दिखाई, नहीं दिखाते हैं तो उनको क्या कहते हैं? पढ़ लीजिए क्वेश्चन को। तो यहाँ पर आंसर जो है हमारा सही हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, डी आंसर सही हो जाएगा। जिनमें कोई रोग के लक्षण दिखाई नहीं देते हैं तो वो डी आंसर कहलाता है, इनमें से कोई नहीं। किस चीनी प्रांत में covid-19 का पहला मामला पाया गया? हुबेई, यूनान, झिजियांग या हुवाई? तो किस चीनी प्रांत में covid-19 का पहला मामला पाया गया? तो यहाँ आंसर सही हो जाएगा हुबेई। ठीक है, ए आंसर यहाँ पर सही है। हु ने एहतियात के तौर पर किसकी सिफारिश करी? एक परिवार को इकट्ठा करना, क्लब जाएं, शराब की उच्च सामग्री के साथ साबुन या सैनिटाइजर से हाथ धोएं या पार्टी के लिए जाएं। तो क्या सही आंसर हो जाएगा? यहाँ आंसर होगा कि शराब की शराब की उच्च सामग्री के साथ साबुन या सैनिटाइजर से हाथ धोएं। सी आंसर राइट है। हम सभी फ्लैटन द कर्व या covid-19 के दैनिक मामलों को दैनिक मामलों की संख्या को कम करने के लिए क्या उपाय कर सकते हैं? हाथ धोना, दौड़ के लिए जाएं, सोशल डिस्टेंसिंग या पैरासीटामोल नियमित रूप से लें। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? सोशल डिस्टेंसिंग जो है हम फॉलो कर सकते हैं, एक मीटर तक हम जो है उनसे दूर रह सकते हैं। ठीक है, तो सी आंसर बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन जो है, covid-19 प्रकोप के वायरस का नाम क्या है? covid-19 प्रकोप के वायरस का नाम क्या है डियर? तो ये है सार्स कोविड टू। ठीक है, तो डी आंसर सही है। सबसे व्यापक क्या है? एक प्रकोप, व्यापक रोग, एक महामारी या इनमें से कोई नहीं। आंसर क्या सही हो जाएगा? तो ये है एक महामारी। ठीक है, सी आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, क्वारंटाइन शब्द कहाँ से आया है? तो कहाँ से आया? द नंबर फोर्टी ही टर्म क्विक, द फ्रैक्शन क्वार्टर या इनमें से कोई नहीं।
तो 14 में आंसर जो है हमारा सही हो जाएगा। तो देखिए यहाँ आंसर सही हो जाएगा first answer the number 40, A answer बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्षण दिखाने के बाद उन्हें 14 दिन के लिए बताया गया घर पर रहो, सेल्फ आइसोलेट, क्वारंटाइन या इनमें से कोई नहीं। तो लक्षण जब दिख जाते हैं तो उसके बाद उन्हें 14 दिन के लिए सेल्फ आइसोलेट, अ, बताया गया है। तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर बी आंसर। एक बीमारी जो जानवरों से मनुष्यों में फैल सकती है, ऑप्शन है स्टेनोटिक, हाइप्नोटिक, जूनोटिक या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर राइट हो जाएगा जूनोटिक। तो सी आंसर यहाँ पर हमारा सही है। तो डियर यही थे आज के हमारे क्वेश्चन, आपके कितने सही हुए हैं कमेंट में बताइएगा। ओके, और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight two nine five zero two four three seven five, यहाँ आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। और डियर मेरा पर्सनल चैनल है मिशन टेट, तो वो भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ मैंने अपलोड की हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। So thanks for watching my video, do like share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।